The anglo maratha wars. क्या आप जानते हैं कि maratha empire, जिसके फाउंडर छत्रपति शिवाजी महाराज थे, जिसे बालाजी विश्वनाथ और बाजीराव वन जैसे एम्बिशियस पेशवा और भी स्ट्रॉन्ग पावर बना देते हैं, उसका अल्टीमेटली डिक्लाइन कैसे होता है? आज हम इसी क्वेश्चन का आंसर अपनी इस वीडियो के थ्रू समझेंगे। हम डिस्कस करेंगे कि कैसे ब्रिटिशर्स के आने के बाद उनका और मराठास का कॉन्फ्लिक्ट शुरू होता है। दोनों पावर्स के बीच हुए anglo maratha wars को भी समझेंगे और देखेंगे कि आखिर maratha empire के डिक्लाइन के पीछे क्या रीजंस थे। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले जानते हैं कि ब्रिटिशर्स के साथ कॉन्फ्लिक्ट से जस्ट पहले maratha empire की क्या सिचुएशन थी। Maratha empire during second half of the eighteenth century. दोस्तों, आपने थर्ड बैटल ऑफ पानीपत के बारे में तो सुना ही होगा। यह बैटल 14 जनवरी 1761 को मराठास और अफगान रूलर अहमद शाह अब्दाली के फोर्सेस के बीच हुई थी। पानीपत में मराठास की हार उनके लिए एक डिजास्टर साबित होती है। मराठास पानीपत की बैटल में लगभग 28,000 सोल्जर्स और सदाशिवराव और विश्वास राव जैसे एबल मिलिट्री कमांडर्स को खो देते हैं। इसके साथ ही उनकी पॉलिटिकल प्रेस्टीज को भी बड़ा झटका लगता है। इस बैटल के समय उनके पेशवा थे बालाजी बाजीराव और पानीपत में मिली हार के सदमे की वजह से जून 1761 में इनकी भी मृत्यु हो जाती है। तब फिर इनके 17 साल के बेटे माधवराव वन पेशवा बनते हैं। वो एक टैलेंटेड सोल्जर और स्टेट्समैन थे। 11 साल के छोटे से पीरियड में ही माधवराव वन पानीपत की बैटल के बाद खोई हुई मराठा पावर को रिस्टोर करने में कामयाब होते हैं। वो 1762 में हैदराबाद में निजाम को हरा देते हैं। मैसूर के हैदर अली को 1767 में ट्रिब्यूट पे करने के लिए मजबूर कर देते हैं और साथ ही नॉर्थ इंडिया में रोहिलाज को हराकर राजपूत स्टेट्स और जाट चीफ्स को सब्जुगेट करके वहां अपने कंट्रोल को रीअसर्ट करते हैं। इस तरह एक बार फिर से maratha empire पावरफुल होने लगता है कि तभी कहानी में एक और ट्विस्ट आता है। 1772 में माधवराव वन की टीबी की बीमारी के कारण मृत्यु हो जाती है। इसके बाद मराठास के बीच सक्सेशन को लेकर कॉन्फ्लिक्ट शुरू होता है और यही first anglo maratha war का बैकग्राउंड बनता है। तो आइए समझते हैं इस कॉन्फ्लिक्ट और first anglo maratha war को। First Anglo Maratha war 1775 to 1782। Madhavrao की मृत्यु के बाद उनके भाई नारायण राव और अंकल रघुनाथ राव के बीच पावर के लिए टसल शुरू हो जाता है। नारायण राव पेशवा तो बन जाते हैं, लेकिन 1773 में ही उनको मरवा दिया जाता है। रघुनाथ राव को लगता है कि नारायण राव की मृत्यु के बाद तो पेशवा की गद्दी उनको ही मिलेगी, लेकिन उनके सारे अरमानों पर जल्द ही पानी फिर जाता है। ऐसा इसलिए क्योंकि नाना फडणवीस और महादजी सिंधिया जैसे प्रोमिनेंट मराठा जनरल्स की काउंसिल पेशवा की गद्दी के लिए सवाई माधव राव को सपोर्ट करने का डिसीजन लेती है। ये काउंसिल 12 मेंबर्स की थी और इसे 12 भाई काउंसिल कहा जाता था। इसके लीडर नाना फडणवीस थे।
सवाई माधव राव का जन्म नारायण राव की मृत्यु के कुछ महीनों बाद हुआ था और वो सिर्फ 40 दिन के ही थे जब उन्हें पेशवा बना दिया जाता है। इन्हें माधव राव टू के नाम से भी जाना जाता है। इसके बाद फ्रस्ट्रेट होकर रघुनाथ राव 1775 में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की बॉम्बे काउंसिल से मिलते हैं और पेशवा बनने के लिए उनसे हेल्प मांगते हैं। कंपनी हेल्प करने के बदले में सेलसेट और बैसेन को लेने की डिमांड करती है और साथ ही सूरत और भरूच डिस्ट्रिक्ट से मिलने वाले रेवेन्यू में भी शेयर मांग लेती है। रघुनाथ राव इसके लिए अग्री हो जाते हैं और बदले में कंपनी उन्हें अपने 2500 सोल्जर्स दे देती है। इस अग्रीमेंट को ट्रीटी ऑफ सूरत कहा जाता है। यहां से शुरुआत होती है फर्स्ट anglo maratha war की। इस ट्रीटी की एक कॉपी कंपनी की बंगाल काउंसिल को भी सेंड कर दी जाती है, क्योंकि रेगुलेटिंग एक्ट ऑफ 1773 के बाद बंगाल काउंसिल के पास बॉम्बे और मद्रास काउंसिल के सुपरविजन की पावर थी, इसलिए किसी भी डिसीजन का बंगाल काउंसिल से रैटिफाई होना जरूरी था। इधर 15 मार्च 1775 को रघुनाथ राव और कर्नल कीटिंग की लीडरशिप में ब्रिटिश फोर्सेस बैटल के लिए मराठास की तरफ बढ़ने लगती हैं। मराठास की तरफ से लीड कर रहे थे हरिपंत फड़के। दोनों बैटलफील्ड में आमने सामने होते हैं और फर्स्ट anglo maratha war की शुरुआत होती है। मराठास ने गोरिल्ला वॉर टेक्निक्स का यूज करके ब्रिटिश फोर्सेस की हालत खराब कर दी। ये वॉर अभी चल ही रही थी कि कंपनी की बंगाल काउंसिल के पास सूरत ट्रीटी का लेटर पहुंच जाता है। Governor general Warren Hastings treaty of Surat को कंडेम करते हैं और बॉम्बे काउंसिल को वॉर रोकने का ऑर्डर दे देते हैं और साथ ही मराठास को भी मैसेज भेजते हैं कि वो वॉर ना करके उनसे एक फ्रेंडली ट्रीटी करना चाहते हैं। इसके लिए वॉरेन हेस्टिंग्स कर्नल अप्टन को मराठास के पास भेजते हैं और 1776 में ट्रीटी ऑफ पुरंदर साइन करते हैं। इसके अकॉर्डिंग ब्रिटिशर्स सवाई माधव राव को ही एज पेशवा एक्सेप्ट करते हैं। साथ ही ये प्रॉमिस करते हैं कि वो मराठास के किसी भी रेबल को सपोर्ट नहीं करेंगे। बदले में वॉर के टाइम मराठास ने जिन ब्रिटिश टेरिटरीज को जीत लिया था वो ब्रिटिशर्स को वापस मिल जाएंगी। लेकिन ट्रीटी ऑफ पुरंदर के बाद भी फर्स्ट anglo maratha war खत्म नहीं होती, क्योंकि एक तरफ तो बॉम्बे काउंसिल ने रघुनाथ राव को अभी भी शरण दी हुई थी और दूसरी तरफ इंग्लैंड में कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स पुरंदर की ट्रीटी को एक्सेप्ट नहीं करते। इस तरह फिर से वॉर शुरू हो जाता है। ब्रिटिशर्स मराठास पर अटैक करते हैं और मराठा आर्मी को खुद महादजी सिंधिया लीड करते हैं। तालेगांव में दोनों के बीच बैटल होता है और ब्रिटिशर्स को यहां हार मिलती है। ब्रिटिश आर्मी यहां से भागकर वडगांव पहुंच जाती है, लेकिन महादजी सिंधिया की आर्मी वहां भी उन्हें घेर लेती है और 1779 में ब्रिटिश आर्मी सरेंडर कर देती है। यहां पर ही ट्रीटी ऑफ वडगांव साइन की जाती है, जिसके अकॉर्डिंग ब्रिटिश गवर्नमेंट ने मराठास की जितनी भी टेरिटरीज ऑक्यूपाई की होती हैं 1775 से सब वापस करनी पड़ती हैं। ये ट्रीटी बॉम्बे काउंसिल और मराठास के बीच हुई थी।
लेकिन एक बार फिर वॉरेन हेस्टिंग्स बॉम्बे काउंसिल की ट्रीटी को एक्सेप्ट नहीं करते और कैलकाटा से तीन डिफरेंट ब्रिटिश फोर्सेस को भेज देते हैं, एक कर्नल गोडार्ड की लीडरशिप में, दूसरी कैप्टन पोफम की और तीसरी जनरल केमैक की लीडरशिप में। फरवरी 1779 में कर्नल गोडार्ड अहमदाबाद को कैप्चर कर लेते हैं और फिर अगस्त 1780 में कैप्टन पोफम ग्वालियर को। इसके बाद दिसंबर 1780 में कर्नल गोडार्ड बैसेन को भी कैप्चर कर लेते हैं और फरवरी 1781 में जनरल केमैक ने महादजी सिंधिया को भी हरा दिया। इसके बाद वॉरेन हेस्टिंग्स मराठास के साथ ट्रीटी साइन करने का डिसीजन लेते हैं। ये थी ट्रीटी ऑफ सालबाई, जो फर्स्ट anglo maratha war की सबसे इंपॉर्टेंट ट्रीटी थी। इसके अकॉर्डिंग सेलसेट तो ब्रिटिशर्स के पास ही रहेगा, लेकिन ट्रीटी ऑफ पुरंदर के बाद एक्वायर की हुई बाकी सभी मराठा टेरिटरी उन्हें वापस कर दी जाएंगी। साथ ही ब्रिटिशर्स रघुनाथ राव का सपोर्ट नहीं करेंगे और पेशवा रघुनाथ राव को पेंशन दे देंगे। इसके अलावा यह भी डिसाइड होता है कि पेशवा और किसी भी यूरोपियन पावर को सपोर्ट नहीं करेंगे। इस तरह ट्रीटी ऑफ सालबाई से 1782 में finally first anglo maratha war का एंड होता है। सालबाई की ट्रीटी के बाद मराठास और ब्रिटिशर्स के बीच 20 साल तक तो कोई कॉन्फ्लिक्ट नहीं होता। ये टाइम ब्रिटिशर्स मैसूर की कॉन्क्वेस्ट को कंप्लीट करने में लगाते हैं और दूसरी तरफ मराठा कन्फेडरेसी में दरार और ज्यादा बढ़ जाती है। कन्फेडरेसी की बात करें तो दोस्तों, पेशवा बाजीराव वन के टेन्योर में maratha empire को चार पावरफुल मराठा चीफ्स के बीच डिवाइड कर दिया गया था। ये थे ग्वालियर के सिंधिया, नागपुर के भोंसले, इंदौर के होलकर्स और बड़ौदा के गायकवाड़। ये सभी चीफ्स मिलकर मराठा कन्फेडरेसी बनाते थे और पेशवा कन्फेडरेसी के ऑफिशियल हेड होते थे। लेकिन पावर स्ट्रगल और म्यूचुअल जेलसीज के चलते चीफ्स के बीच हमेशा कॉन्फ्लिक्ट चलता रहता था। यह कॉन्फ्लिक्ट पेशवा के वीक होने पर और भी ज्यादा बढ़ जाता है, जैसे कि second anglo maratha war के टाइम देखने को मिलता है। तो आइए अब second anglo maratha war को डिस्कस करते हैं। Second anglo maratha war 1802 to 1805। दोस्तों, second anglo maratha war को डिस्कस करने से पहले इसका बैकग्राउंड जान लेते हैं। 1795 में पेशवा माधवराव सेकंड सुसाइड कमिट कर लेते हैं। इनकी एज सिर्फ 21 साल ही थी और तब तक इनकी कोई संतान भी नहीं थी। रघुनाथ राव जो पेंशन लेकर रिटायर हो चुके थे, उनके तीन बेटे थे, बाजीराव सेकंड, चीमाजी राव सेकंड और अमृत राव। इन कंडीशंस में बाजीराव सेकंड पेशवा बनते हैं। बाजीराव सेकंड तो एक वीक पेशवा थे, लेकिन नाना फडणवीस इनके चीफ मिनिस्टर बनकर मराठा पावर को संभाले हुए थे। लेकिन 1800 में नाना फडणवीस की मृत्यु हो जाती है और इसके बाद मराठा कन्फेडरेसी को संभालने वाला कोई भी नहीं बचता। मराठा कन्फेडरेसी के चीफ्स के बीच आपस में ही वर्चस्व की लड़ाई शुरू हो जाती है। उस टाइम सबसे पावरफुल चीफ थे इंदौर के जसवंत राव होलकर और ग्वालियर के दौलत राव सिंधिया।
होलकर और सिंधिया के बीच आपस में टकराव होते रहते थे और इसमें पेशवा सिंधिया को सपोर्ट कर रहे थे। जसवंत राव होलकर बिना पेशवा की परमिशन के नॉर्थ की तरफ टेरिटरी एक्वायर करने के लिए कैंपेन कर रहे थे। इसके साथ ही उन्होंने अपने भाई विठ्ठूजी होलकर को साउथ की तरफ कैंपेन के लिए भेजा था, लेकिन विठ्ठूजी पेशवा की ही टेरिटरी को लूटने लगते हैं। तब पेशवा बाजीराव सेकंड उन्हें अरेस्ट कर लेते हैं और ऑर्डर देते हैं कि विठ्ठूजी होलकर को हाथी के पैरों से कुचलकर मरवा दिया जाए। ये सुनकर जसवंत राव होलकर आग बबूला हो जाते हैं और 1802 में सिंधिया और पेशवा की कंबाइंड आर्मी पर अटैक कर देते हैं। होलकर इनकी आर्मी को पूना के पास बुरी तरह से हरा देते हैं। होलकर के डर की वजह से बाजीराव सेकंड पूना छोड़कर बैसेन चले जाते हैं। जसवंत राव होलकर पूना में अपने करीबी विनायक राव को पेशवा डिक्लेयर कर देते हैं। विनायक राव अमृत राव के बेटे और बाजीराव सेकंड के भतीजे थे। बाजीराव सेकंड वापस पेशवा बनने के लिए ब्रिटिशर्स से हेल्प मांगते हैं, यानी कि जो गलती उनके पिताजी रघुनाथ राव ने की थी ये भी वही करते हैं, मराठास के इंटरनल मैटर में ब्रिटिश इंटरफेरेंस को इनवाइट करके। बाजीराव सेकंड और ब्रिटिशर्स के बीच 1802 में ट्रीटी ऑफ बैसेन साइन होती है। 20 साल बाद ये मराठास और ब्रिटिशर्स के बीच फिर से एक इंपॉर्टेंट ट्रीटी थी। इसके प्रोविजंस के अकॉर्डिंग सूरत ब्रिटिशर्स को मिलना था और साथ ही मराठास हैदराबाद के निजाम से जो चौथ की डिमांड करते थे वो भी बंद करनी थी। इसके बदले में कंपनी 6000 ट्रूप्स बाजीराव सेकंड को दे रही थी, जो पेशवा बनने में तो उनकी हेल्प करने ही वाले थे, लेकिन उसके बाद भी बाजीराव सेकंड को इन्हें अपनी टेरिटरी में ही रखना था और इनका पूरा खर्चा उठाना था। दूसरे शब्दों में कहें तो बाजीराव सेकंड ब्रिटिशर्स के साथ एक सब्सिडियरी अलायंस की ट्रीटी साइन कर लेते हैं, जिसमें प्रचारक लॉर्ड वेलेस्ली थे। थर्टीन्थ मई 1803 को ब्रिटिशर्स के प्रोटेक्शन में बाजीराव सेकंड फिर से पेशवा बन गए, लेकिन पेशवा अब ब्रिटिशर्स के कंट्रोल में हो गए थे। सब्सिडियरी अलायंस की यह ट्रीटी किसी भी मराठा चीफ को पसंद नहीं आ रही थी, क्योंकि उन्हें अपनी फ्रीडम बहुत पसंद थी और सब्सिडियरी अलायंस साइन करके पेशवा ने मराठास की फ्रीडम एक तरह से ब्रिटिशर्स को दे दी थी और यही कारण बनता है second anglo maratha war का। सिंधिया और भोसले कोशिश करते हैं कि ब्रिटिशर्स को हराकर पेशवा को इस ट्रीटी के जाल से बाहर निकाला जाए, लेकिन उनकी ये कोशिश असफल रहती है। ब्रिटिशर्स इनकी फोर्सेस को हरा देते हैं और सभी मराठा चीफ्स के साथ अलग-अलग ट्रीटी साइन करते हैं। भोसले के साथ 17 दिसंबर 1803 को ट्रीटी ऑफ देवगांव साइन होती है और सिंधिया के साथ 30 दिसंबर 1803 को ट्रीटी ऑफ सुरजी अंजानगांव। सिंधिया से ब्रिटिशर्स को रोहतक, गंगा यमुना दोआब, गुड़गांव, दिल्ली आगरा रीजन, ब्रोच, गुजरात के कुछ डिस्ट्रिक्ट्स, बुंदेलखंड का कुछ पार्ट और अहमदनगर का फोर्ट मिलता है और भोसले से कटक, बालासोर और वर्धा रिवर के वेस्ट का एरिया इन्हें मिल जाता है।
1804 में होलकर भी ब्रिटिशर्स पर अटैक करते हैं, लेकिन 1805 तक ये भी हार जाते हैं और 1806 में इनके साथ होती है ट्रीटी ऑफ राजपुर घाट। होलकर से ब्रिटिशर्स को टोंक, बूंदी और रामपुरा की टेरिटरी मिलती है। दोस्तों, यहां समझने वाली बात यह है कि सभी मराठा चीफ्स अलग अलग लड़ रहे थे। इन्होंने यूनाइट होकर ब्रिटिशर्स को फेस नहीं किया और इसीलिए ब्रिटिशर्स को इन्हें हराने में आसानी हो गई और इस तरह 1805 तक सेकेंड एंग्लो मैसूर वॉर का एंड हो जाता है। इस वॉर में मराठास को काफी ज्यादा टेरिटरीज का लॉस होता है और साथ ही मराठा चीफ्स सब्सिडियरी अलायंस भी एक्सेप्ट कर लेते हैं। उनकी पोजीशन अब कंपनी की तुलना में कमजोर हो जाती है। लेकिन मराठास और ब्रिटिशर्स के बीच का कॉन्फ्लिक्ट यहां भी खत्म नहीं होता और दोनों के बीच थर्ड anglo maratha war होती है। तो चलिए अब थर्ड anglo maratha war को डिस्कस करते हैं। Third Anglo Maratha war 1817 to 1818। दोस्तों, थर्ड anglo maratha war होती है पिंडारीज के इश्यूज पर। मराठास जब भी किसी बैटल या एक्सपेंडिचर पर जाते थे तो पिंडारीज को भी अपनी सेना के साथ रखते थे। पिंडारीज बेसिकली मिलिट्री प्लंडरर्स हुआ करते थे जो मराठा आर्मी के साथ मर्सिनरीज की तरह जोड़ते थे। मर्सिनरीज मतलब कि ये लोग मराठा से कोई भी फीस चार्ज नहीं करते थे, बल्कि जीतने के बाद ये अपना हिस्सा उस एरिया को लूट कर वसूल करते थे। मराठास की तरफ से इन्हें इस बात की परमिशन थी। पिंडारीज कोई एक कास्ट नहीं थी, बल्कि इनमें अलग अलग कास्ट और क्लासेस के लोग शामिल होते थे। अब होता यह है कि सेकेंड anglo maratha war के बाद मराठास काफी वीक हो जाते हैं। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का कंट्रोल उनके ऊपर बढ़ता जा रहा था और ऐसे में मराठास जब कोई एक्सपेडिशन कर ही नहीं रहे थे तो पिंडारीज को भी मराठास से कोई काम नहीं मिल पा रहा था। अब रेगुलर एम्प्लॉयमेंट न मिलने के कारण पिंडारीज ने आसपास की टेरिटरीज को प्लंडर करना शुरू कर दिया। उन्होंने हैदराबाद के निजाम, कर्नाटक के नवाब, मालाबार और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की टेरिटरीज में भी लूटपाट कर दी। इससे परेशान होकर ब्रिटिश कंपनी के गवर्नर जनरल वॉरेन हेस्टिंग्स ने 1817 में पिंडारीज पर अटैक कर दिया। पिंडारीज पर अटैक एक तरह से मराठा सॉवरेंटी पर अटैक था और मराठाज इसका जवाब ब्रिटिश कंपनी को देना चाहते थे। इसके साथ ही सेकंड anglo maratha war के टाइम जो सब्सिडियरी अलायंस ट्रीटी साइन हुई थी, उसके अकॉर्डिंग ब्रिटिश कंपनी ने हर एक मराठा चीफ के कोर्ट में रेजिडेंट यानी कि ब्रिटिश एजेंट अपॉइंट कर दिया था और ये रेजिडेंट्स मराठा चीफ्स पर नजर रखते थे कि वो कोई कंस्पिरेसी न कर पाए। मराठाज इन रेजिडेंट्स के इंटरफियरेंस से भी परेशान थे।
ऐसे में ब्रिटिशर्स मराठास पर पिंडारीज को हेल्प करने का एक्यूजेशन भी लगा देते हैं। तब पेशवा और मराठा चीफ्स डिसाइड करते हैं कि उन्हें ब्रिटिशर्स का मिलकर सामना करना चाहिए। पेशवा बाजीराव टू, मल्हार राव होलकर और मुधोजी भोसले टू एक यूनाइटेड फ्रंट का फॉर्मेशन करते हैं। लेकिन एक बार फिर से ब्रिटिशर्स की जीत होती है और मराठास के साथ फिर से ट्रीटी साइन की जाती हैं। सिंधिया के साथ 1871 में ट्रीटी ऑफ ग्वालियर साइन की जाती है और 1818 में होलकर के साथ मंदसौर की ट्रीटी साइन होती है। 1818 में पेशवा भी सरेंडर कर देते हैं। पेशवा को गद्दी से हटा दिया जाता है और पेंशन देकर कानपुर के पास बिठूर भेज दिया जाता है। उनकी ज्यादातर टेरिटरी बॉम्बे प्रेसिडेंसी का हिस्सा बन जाती है और इस तरह third anglo maratha war के साथ maratha empire का भी एंड हो जाता है। सभी मराठा चीफ्स ब्रिटिशर्स के आगे सरेंडर कर देते हैं और इसके साथ ही पंजाब और सिंध के अलावा पूरी इंडियन टेरिटरी पर ब्रिटिशर्स का डायरेक्ट या इनडायरेक्ट कंट्रोल एस्टैब्लिश हो जाता है। दोस्तों, ये तो बात हुई anglo maratha wars की। अब ऐसे कुछ ओवरऑल रीजंस को भी समझते हैं जिनकी वजह से मराठास को ब्रिटिशर्स से हार का सामना करना पड़ता है। Reasons for Maratha loss. Marathas की हार का सबसे बड़ा कारण था मराठा चीफ्स के बीच यूनिटी ना होना। इसके साथ ही मराठास के किसी भी और इंडियन प्रिंसेस या रूलिंग डायनेस्टी के साथ अच्छे संबंध नहीं थे। मराठास अपने नेबर्स से चौथ वसूल करते थे, जिसकी वजह से सब इनसे परेशान थे और इसलिए बहुत से लोकल चीफ्स और जमींदार्स ब्रिटिशर्स की साइड लेने लगते हैं। इसके अलावा मराठा ब्रिटिशर्स की पॉलिटिकल और डिप्लोमेटिक स्ट्रेंथ्स को भी नहीं समझ पाए। हमने देखा कि कैसे हर बार मराठा लीडर्स ब्रिटिशर्स के साथ ट्रीटी के झांसे में आ जाते हैं। इसके अलावा मराठास की हार के पीछे और भी रीजंस थे, जैसे कि मराठा चीफ्स की इनेप्ट लीडरशिप, उनका इंफीरियर मिलिट्री सिस्टम। वो गोरिल्ला वॉरफेयर में तो माहिर थे, लेकिन ब्रिटिशर्स के साथ आमने सामने की बैटल में नहीं। इसके साथ ही ब्रिटिशर्स की सुपीरियर डिप्लोमेटिक स्किल्स, जिसकी हेल्प से वो ये इंश्योर कर लेते हैं कि हैदराबाद या मैसूर जैसे स्टेट्स मराठास और ब्रिटिशर्स के अफेयर्स में कोई इंटरफेरेंस ना करें। ये मराठास की हार का एक कारण कही जा सकती हैं। इन सभी रीजंस की वजह से अल्टीमेटली मराठास ब्रिटिशर्स से हार जाते हैं और anglo maratha wars के बाद उनके एम्पायर का फाइनल डिक्लाइन होता है। कंक्लूडिंग रिमार्क्स। दोस्तों, इस तरह ब्रिटिशर्स ने इंडिया की एक और इंपॉर्टेंट पावर मराठास को भी रास्ते से हटा दिया। बंगाल और मैसूर पर उनकी जीत को हम पहले ही कवर कर चुके हैं। जैसा कि हमने पहले भी बताया कि अब पंजाब और सिंध को छोड़कर ब्रिटिशर्स का कंट्रोल ऑलमोस्ट पूरे इंडिया पर हो चुका था। कुछ एरियाज पर डायरेक्ट कंट्रोल था और कुछ पर इनडायरेक्ट, जैसे कि अवध, हैदराबाद एटसेट्रा पर सब्सिडियरी अलायंस की हेल्प से। पंजाब और सिंध की उनकी जीत को हम अपनी आने वाली वीडियोस में कवर करेंगे।